आगे मैं बताने वाला हूं कि इस सीरीज से आप क्या सीख सकते हैं, तो थोड़ा बहुत स्पॉइलर हो सकता है। यदि आपने वेब सीरीज नहीं देखी है तो आप उसे पहले देख कर आएं, उसके बाद आप भी बता सकते हैं कि आपने इस वेब सीरीज से क्या सीखा और जो मैंने बताया है वो आपको वेब सीरीज में नजर आई या फिर नहीं आई। पहली चीज़ जो आप सीख सकते हैं वो है भरोसा। यदि आपकी उम्र कच्ची है तो किसी भी अनजान आदमी पर भरोसा नहीं करना चाहिए। वो आपको अपनी बातों में अपने तरीके से मैनिपुलेट कर सकता है, क्योंकि वो इसी पर कई सालों से काम करता आ रहा है। तो किस तरह से बच्चों को मैनिपुलेट किया जाता है, उसे अपनी बातों के लिए तैयार किया जाता है, वो आपको इस वेब सीरीज में देखने को मिलेगा। इसीलिए हर ब्लैकमेल से सतर्क रहें। जो भी हमला सामने से होने वाला है आपको हर तरफ नज़र रखना पड़ेगा, उसे ऑब्जर्व करते रहना पड़ेगा और हर चीज़ से आपको सतर्क रहना पड़ेगा। और आप जब कामयाब हो जाते हैं तो उसकी कीमत चुकानी पड़ती है। ये चीज़ भी ये वेब सीरीज आपको सिखाएगी। आप यदि इंडिविजुअल हैं तो आपको आसानी से तोड़ा जा सकता है। तो आप एक टीम बनाएं, पावर को एक्वायर करें, क्योंकि यदि आपके पास पावर नहीं है तो आप सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। इस दुनिया में सर्वाइव वही करता है जिसके पास पावर है, और इस दुनिया का नियम ही यही है, पावरफुल लोग अपने से कमज़ोर लोगों को दबाते ही हैं। जब सच्चाई यही है तो क्यों ना पावर को एक्वायर किया जाए। और वक्त का खेल क्या होता है ये भी आपको सीखने को मिलेगा। यदि आप सही समय पर सही जगह पर नहीं हैं तो बहुत कुछ हार सकते हैं। इसलिए आपको सही वक्त का इंतज़ार करना पड़ेगा और उस सही वक्त पर सही जगह पर आपको होना पड़ेगा। अब बात करते हैं दुश्मनी से रिलेटेड। इसमें आप क्या सीख सकते हैं इस वेब सीरीज से। पहले जिसे आपने दुश्मन चुना है या फिर जो इत्तेफाक से आपका दुश्मन बन चुका है उसके बारे में हर चीज़ जान लो। जितना चीज़ आप जान सकते हो वो पहले जान लो, क्योंकि कब किसका वक्त बदल जाता है आपको पता नहीं चलता। आपने दुश्मनी दस साल पहले की थी और आपको लगता है कि वो कमज़ोर आदमी है, अब वो हो गया पावरफुल, अब वो आपको दबाना चाहता है, लेकिन आपको लगता है वो पहले जैसा है तो आप उसे उसी तरह से ट्रीट करना चाहते हैं, लेकिन वो आपको कुचल के रख देगा। तो दुश्मन पुराना हो नया हो जो भी हो उसके बारे में हर चीज़ ज़रूर पता करें। और आपको हर लड़ाई के लिए तैयार नहीं रहना होता। आप ऑब्जर्व करें कि कौन सी लड़ाई आपके लिए सही है और किस लड़ाई में पीछे हट जाना ज़्यादा अच्छा होता है। हर लड़ाई लड़ने के लिए नहीं होती है। हर लड़ाई में आप लड़ोगे, हर गाली देने वाले को आप जवाब दोगे, फिर आपके पास वक्त ही नहीं बचेगा वो काम करने के लिए जो आप करना चाहते हो या फिर जिसमें आप तरक्की करना चाहते हो। तो हर लड़ाई लड़ने के लिए नहीं होती, लेकिन हर लड़ाई छोड़ने के लिए भी नहीं होती, क्योंकि आप छोड़ दोगे तो कैंसर बढ़ता जाता है। और एक बात और आप सीख सकते हैं जिसमें बहुतों लोगों को संशय होता है कि दुश्मनों के दुश्मन को दोस्त बनाना ठीक है क्या? बिल्कुल ठीक है। यदि सामने वाला दुश्मन इतना बड़ा है कि उसे आप अकेले नहीं गिरा सकते हैं तो उसके दुश्मन को, चाहे वो पसंद हो या ना हो, उससे दोस्ती करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि पहले जाइंट को गिरा दो, फिर आपस में लड़कर बराबरी की लड़ाई लड़ते रहना। Biographical, science fictional, historical, educational, motivational, inspirational movie या वेब सीरीज का एक्सप्लेनेशन हर रविवार। तो इस चैनल के साथ रहिए बरकरार, आपकी ज़िंदगी में तरक्की होते रहे बारंबार।